नमस्ते and welcome to my channel. Myself is Shweta Jha और आज का जो मेरा टॉपिक है Sumo D one to D ten chemical के का मैं आपको यूजेस बताऊंगी। अगर आपको केमिकल के बारे में डिटेल्स में इंफॉर्मेशन चाहिए तो मैंने अलग से भी हर केमिकल के बारे में बताई हुई हूँ, आप मेरा उस वीडियो में जाके चेक कर सकते हैं। Sumo D1 जो है manual dishwashing chemical detergent है या केमिकल है आप बोल सकते हैं। पॉट, utensil, pans ये सब cleaning के पर्पस ये detergent जो है यूज होता है। ये केमिकल आपको 20 ml use करना है 20 लीटर पानी में। Sumo D2 जो केमिकल है All-purpose cleaning agent है, मतलब walls, floor, door, ceiling ये सब आप cleaning के पर्पस ये केमिकल यूज कर सकते हैं। अगर आप ये केमिकल स्प्रे के थ्रू यूज करते हैं तो आपको 20 ml देना है साढ़े सात सौ एम एल water में। अगर आप जनरल cleaning के पर्पज से केमिकल यूज करते हैं तो पाँच सौ बी पाँच से बीस एम एल आपको ये केमिकल देना है एक लीटर हल्का गर्म पानी में। अगर आप Floor Cleaning के पर्पस यूज करते हैं तो आपको 10 से 20 ml देना है एक लीटर पानी में और पानी गर्म होना चाहिए। Sumo D3 जो केमिकल है Heavy Duty Degreaser है। ये केमिकल आपका oven, grill, cooker hoods, pans, interior dish washing machines में जो फैट कार्बन का हो जाता है या ऑयल का जो स्पॉट हो जाता है उसको रिमूव के पर्पस यूज होता है। ये केमिकल आपका रेडी टू यूज होता है, इसमें पानी देने का कोई ज़रूरत नहीं है। Sumo D4 chemical जो है सैनिटाइजर या डिसइंफेक्टेड केमिकल है। ये केमिकल आपका कोई भी हार्ड स्पेस को डिसइंफेक्ट करने के पर्पस ये केमिकल होता है। स्प्रे के थ्रू ये केमिकल रेडी टू यूज होता है, इस पर पानी मिक्स करने का ज़रूरत नहीं है। Sumo D5 जो केमिकल है एसिड डिस्केलर है। ये केमिकल में bain maries, boiler, steamer, tea, coffee machine ये सबको cleaning के पर्पस ये केमिकल जो है यूज होता है। ये केमिकल आपका अगर आप शॉपिंग के सोकिंग के माध्यम से यूज करते हैं तो आपको 50 से 20 ml देना है ये केमिकल एक लीटर पानी में। अगर आप स्प्रे के थ्रू यूज करते हैं तो आपको एक लीटर पानी में 200 ml ये केमिकल देना है। पानी आपका हल्का गर्म होना चाहिए। Sumo D6 जो केमिकल है ग्लास क्लीनर है। ये केमिकल से आप windows, mirrors, display, cabinets, tiles ये सारा ग्लास का आइटम क्लीन कर सकते हैं। ये केमिकल आपका रेडी टू यूज होता है, इसमें पानी मिक्स करने का कोई ज़रूरत नहीं है। Sumo D7 जो केमिकल है स्टीलनेस स्टील पॉलिश केमिकल है। आपका मतलब मतलब जो भी आइटम स्टील का है इसको पॉलिश के पर्पज यूज होता है, जैसे कि refrigerator, freezer doors, trolleys and dishwashing machine.
ये केमिकल आपका रेडी टू यूज़ होता है, इसमें पानी यूज़ करने का ज़रूरत नहीं है। सुमो डी एट जो केमिकल है सिल्वर क्लीनर है, मतलब E P N, silver cutlery, serving dishes, table decoration का जो भी सिल्वर का आइटम होता है उसको क्लीनिंग के पर्पस ये केमिकल यूज़ होता है। ये केमिकल आपका रेडी टू यूज़ होता है, इसमें पानी मिक्स करने का ज़रूरत नहीं है। सुमो डी नाइन जो केमिकल है ओवन या ग्रीन ग्री, ग्रिल क्लीनर है। ये केमिकल आपका जो है रेडी टू यूज़ होता है, ये केमिकल आपका रेडी टू यूज़ होता है, पर आपको पहले मशीन को थोड़ा ओवन या ग्रिल को थोड़ा सा गर्म कर लेना है, उसके बाद आपको ये केमिकल स्प्रे करना है, फिर आपको थोड़ा देर के बाद आपको उसको धो लेना है। और अगर आप इसको बॉयल आउट के थ्रू यूज़ करते हैं तो आपको 500 ml chemical देना है 10 लीटर पानी में। उसके बाद बॉयल करने के मतलब गर्म पानी में उस मशीन को कुछ देर तक रख देना है, फिर आपको वो धो लेना है। सुमो डी टेन जो है सैनिटाइज़र या डिसइनफेक्टेड केमिकल है, जो कि वाइल्ड रेंज में जहाँ पे डिसइनफेक्शन का ज़रूरत होता है वहाँ पे ये केमिकल यूज़ होता है। ये केमिकल आप 40 ml लीजिएगा साढ़े सात सौ एम एल पानी में ये स्प्रे कर लीजिएगा, उसके बाद कुछ देर छोड़ने के बाद आप धो लीजिएगा। Hope my video is useful. मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया। Thank you so much. Thank you.